हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे आपके बीच डायबिटीज़ क्या होती है। डायबिटीज़ कहते हैं मधुमेह रोग क्या होती है, चीनी की बीमारी कहते हैं। ब्लड शुगर में, ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाना ही डायबिटीज़ कहलाती है। नॉर्मल देखा गया है कि जनरली इसका जो है दो तरह से हम जांच करके जानते हैं। एक होती है फास्टिंग में जांच, मतलब खाली पेट जांच करते हैं। यदि खाली पेट का रेंज जो है आपको 90 से 110 तक है तो आपको ये नॉर्मल रेंज माना जाता है। और दूसरा जांच होता है दो घंटे बाद खाने के बाद जांच। अधिक ग्लूकोज का लेवल आपके ब्लड में 140 तक है तो वो रेंज में माना जाता है। अब यही जो 110 फास्टिंग वाला और बॉर्डर लाइन जो 140 है खाने के बाद वाला, ये जब उससे लेवल से बढ़ जाए तो उसी को हम लोग बोलते हैं डायबिटिक हैं, डायबिटीज हो गई है, आपके ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ गई है, आपकी मधुमेह मधुमेह की बीमारी हो गई है। तो हम जानते हैं आखिर क्यों होती है। तो ये होने का, चीनी बीमारी होने का बहुत सारा कारण है। फर्स्ट तो ये कोई भी तरह की लंबी बीमारी हो रही है उस वजह से हो सकता है, आपको कोई तरह का ऑब्स्ट्रक्शन, कोई तरह का लंबे क्रोनिक बीमारी है वो हो सकती है। दूसरा कह सकते हैं आपकी इम्यून इम्यूनिटी जो कमज़ोर हो जाती है तो ये ज़्यादा ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ने का चांसेस रहता है। तीसरा कह सकते हैं आपकी ब्लड में ग्लूकोज लेवल का बढ़ना। अब हो, ये हो गया पेशेंट को क्या लक्षण लेकर के आएगा, मधुमेह की बीमारी लेकर के पेशेंट जब डायबिटिक होगा तो क्या सिम्टम उसमें आएगा। तो पेशेंट आएगा तो आपको बताएगा मेरे पैर में, हाथ में धीरे धीरे सूजन होते जा रही है, शरीर भारी लगते जा रहा है, फेस में सूजन होते जा रही है, अंदर से थकान लग रही है, अंदर से वीकनेस लगेगी, उनकी स्टेमिना घटते जाएगी। और ख़ास करके जब डायबिटिक पेशेंट का ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो तीन प्रमुख लक्षण उसमें देखने को मिलता है। बहुत ज़्यादा खाने की मन करेगी, बहुत तेज़ भूख लगेगी और बहुत ज़्यादा भूख लगने के बावजूद इस शरीर में शक्ति नहीं लगेगी, कमजोरी बहुत ज़्यादा होगी और टॉयलेट यूरिनेशन बार बार होगी। ये तीन प्रमुख लक्षण हैं आपकी डायबिटिक पेशेंट का। आप जानेंगे जब ग्लूकोज लेवल बढ़ती है तो आपको प्यास भी बहुत तेज़ लगती है, लंबे समय से होने के बाद ओडिमेटस कंडीशन भी होने की संभावना रहती है और दम अंदर से फूलने लगती है। अब हम बात करेंगे पेशेंट जब आएगा तो इसको मेंटेनेंस कैसे करेंगे। तो कुछ ऐसी मेंटेनेंस खाने पीने को बताएंगे, फिजिकल वर्क अच्छे से करें, ग्रीन वेजिटेबल के सेवन ज़्यादा करें, जूसी चीज़ ज़्यादा लें, फाइबर वाली चीज़ ज़्यादा लें, स्पाइसी ऑयली गरिष्ठ चीज़ ना लें, जो चावल हो गई, आलू हो गई है, मतलब ये जो मीठा की जो अंश है उसको आप अवॉइड करें। ये कुछ लेने से आप बहुत हद तक आपका ग्लूकोज लेवल में आ जाएगा। अब इसके साथ कुछ दिक्कत रह जाए इसके लिए बहुत ही दवा आपके होम्योपैथ ने बनाई है। चलिए इसी तरह का नए वीडियो देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि इसी तरह का जानकारी हम आपके लिए लेकर आते हैं, हर तरह की जानकारी आपको मिल सके। अब हम बात करेंगे ऐसी कौन सी बेस्ट दवाई है आपकी डायबिटीज़ के लिए जो कि बहुत जल्दी आपकी ग्लूकोज लेवल को घटा देगी, कितना भी हाई चीनी की चीनी लेवल चली गई है उसको डाउन कर देगी। तो इसके लिए बहुत ही अच्छी दवा है आपको Gymnema sylvestre. Gymnema sylvestre एक मदर टिंचर है जो आपको लेना कैसे है। हाई ग्लूकोज है तो 30 बूंद करके दो बार, 30 बूंद सुबह खाली पेट, 30 बूंद रात में, दो बार आधा गिलास पानी के साथ लेना है। ये जाइमनेमा किसी भी तरह के ब्लड में ग्लूकोज लेवल, उसमें ओडिमेटस कंडीशन, उसके साथ जो सिम्टम आती है, बहुत ज़्यादा भूख लगना, बहुत ज़्यादा टॉयलेट होना, बहुत ज़्यादा प्यास लगना, अंदर से कमजोरी लगना, सारे लेवल को कम करेगा। और इसके साथ एक और दवाई लीजिएगा जिसका नाम है BC 7, यानी बायो कॉम्बिनेशन का साथ छः छः टेबलेट करके 3 बार किसी भी तरह के एसोसिएट सिम्टम को बिल्कुल ठीक करेगा। इसी तरह का नया वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल बने रहें। धन्यवाद।